हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back again. आज संडे है और आपके लिए बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूं। आज की ये वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होगी हमारी नॉर्मल वीडियोस से और आपको यहाँ पे कुछ स्टेट्स बताना चाहूँगा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को लेके, और यहाँ पे हम जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी डिस्कस करेंगे। भाई पैकेजेस बहुत अच्छे ऑफर किए जा रहे हैं और अगर आप एलिजिबल हो तो आप इंटरेस्ट ले सकते हो। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको Latest Job Updates एंड ऐसी करियर गाइडेंस की वीडियोस चाहिए। हम डेली ऐसी वीडियोस लेकर आते हैं, तो भाई बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिए ताकि 6 बजे एग्जैक्टली आपको नोटिफिकेशन मिल जाए वीडियो का। सो, यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। लाइक जरूर से कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है। 5000 लाइक्स का टारगेट रखते हैं और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। सो, ये जो वीडियो है इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें, अगर आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हो चाहे किसी भी फील्ड से, इवन अगर आप फाइनल ईयर में हो तब भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो, और अगर आप एक प्रोफेशनल हो, अपना करियर जो है एनहांस करना चाहते हो तब भी आप इंटरेस्ट ले सकते हो। तो यहाँ पे ये वीडियो आपके काम की शायद हो सकती है, लेकिन जो ग्रेजुएट्स एंड फाइनल ईयर वाले हैं उनको तो भाई ये वीडियो देखना है। सो, बात करते हैं सबसे पहले तो भाई देखो यहाँ पे जॉब पाना तो डिफिकल्ट हो रहा है क्योंकि अच्छी अच्छी कंपनीज जो है मेल पे यहाँ पे ले ऑफ कर रही है। इसमें अच्छी जॉब लेना और वो भी अच्छे पैकेज के साथ अच्छी कंपनी में काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं स्किल को लेके, पर्सन टू पर्सन ये डिफर करता है। ये तो थी सैड स्टोरी, लेकिन एक गुड न्यूज़ भी है। आईटी कंपनीज 2022-23 में यहाँ पे करीब करीब 90,000 फ्रेशर्स को हायर करने वाले हैं एंड ये रिपोर्ट्स काफी हद तक सही है। मैं यहाँ पे ग्रेट लर्निंग की टीम को थैंक्स कहना चाहूंगा क्योंकि उन्होंने एक बहुत ही बढ़िया अनाउंसमेंट करने को कहा है हमारी फैमिली के बीच में। तो अब जो बोलने जा रहा हूं उसको थोड़ा ध्यान से सुनना क्योंकि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे ग्रेट लर्निंग जो है वो यहाँ पे फ्रेशर्स, अर्ली करियर प्रोफेशनल्स, उनके लिए यहाँ पे काफी बढ़िया फुल टाइम क्लासरूम प्रोग्राम्स लेकर आया हुआ है। अब ये सुन के आप में से काफी सारे वीडियो छोड़ने का सोच रहे होंगे, लेकिन ज्यादा टाइम नहीं लूंगा क्योंकि इसकी खास बात है कि यहाँ पे आपको 10 गारंटीड प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। यहाँ पे 12,000 से ज्यादा कंपनीज इनके साथ जुड़ी हुई है जो हायर कर रही है, और एवरेज पैकेज स्टार्टिंग मिनिमम जो है 3.5 लाख का है। ये मिनिमम है। मिनिमम इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यहाँ पे कुछ तो मिनिमम होना चाहिए ना, लेकिन ये पर्सन टू पर्सन डिफर करता है। और मुझे यहाँ पे गट्स फीलिंग है कि अगर कोई थोड़े एफर्ट्स लगाता है ना तो उसका सिर्फ 3.5 लाख का पैकेज नहीं लगता है। यहाँ पे आपका package up to 10 lakh per annum भी जा सकता है। यहाँ पे ग्रेट लर्निंग ये प्रोग्राम जो ऑफर कर रही है ये बहुत ही बढ़िया प्रोग्राम है और इसमें कुछ इंटरेस्टिंग चीजें जो आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा। सबसे पहले तो जो फाइनल ईयर में जो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं वो यहाँ पे बिल्कुल एलिजिबल है, और यहाँ पे इन्होंने दो डोमेन्स पे फोकस किया है, data analytics and back end software development. क्योंकि डेटा एनालिटिक्स जो है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का अभी यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं कि नया डोमेन है, और जो बैक एंड सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है उसको तो भाई पता है आपको कि भाई लाखों के पैकेज मिल रहे हैं। काफी कंपनीज जो है आईटी इंजीनियर को बहुत अच्छे पैकेजेस ऑफर कर रही है। तो ये जो है पैकेजेस के लिए काफ़ी बढ़िया है। अब यहाँ पे ये ऑफलाइन प्रोग्राम्स है, तो क्यों ऑफलाइन प्रोग्राम्स में जाना चाहिए जबकि ऑनलाइन हमारे पास इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल है? ये आपका डाउट होगा, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहले एक स्टैटिस्टिक्स है, यहाँ पे एक रिपोर्ट है बिजनेस टुडे का, जिसके हिसाब से 59% रेसिडेंट्स जो गुड़गांव के हैं उनको यहाँ पे काफी बढ़िया अपॉर्चुनिटीज मिल रही है उनके स्किल्स से मैच करने वाली, कंपेयर टू जो बाहर रहते हैं। क्योंकि अगर आप सेम सिटी में रहते हो ना तो काफी बार कंपनी के लिए कन्वीनियंस बढ़ जाती है। तो यहाँ पे ये जो है बिजनेस टुडे का रिपोर्ट है 59%। यहाँ पे बैंगलोर की अगर हम बात करें तो बैंगलोर ऐसा कहा जाता है कि एक पत्थर अगर आप फेंको ना किसी पे, वैसा नहीं फेंकना चाहिए, बट एक बात है, तो तीन लोगों में से जो दो होंगे वो यहाँ पे इंजीनियर होंगे, आईटी वाले होंगे। कहने का मतलब ये है कि बैंगलोर जो है वो यहाँ पे आईटी सेक्टर से काफ़ी ज़्यादा भरा हुआ है और वहाँ पे इंडिया के बेस्ट टॉप फर्म्स आपको मिल जाएंगे जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ तो है ही, साथ में सीखने को भी बहुत मिलता है। तो बैंगलोर ऐसा शहर है। और इवन अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप में भी जाना चाहते हो तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारे लोग ऐसे मिल जाएंगे। नेक्स्ट आते हैं दिल्ली एनसीआर, जो अभी मैंने गुड़गांव के बारे में बताया। भाई यहाँ पे कैसा है कि यहाँ पे भी ऑब्वियसली इंडिया का कैपिटल है तो अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे भी होगी। तो यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग का जो है काफ़ी ज़्यादा अभी जो है इंक्रीमेंट आ रहा है और ये जो डिजिटल मार्केटिंग है कहीं ना कहीं आईटी से ही जुड़ रहा है। एक बात इसमें अच्छी है कि ये जो है मार्केटिंग का एक डिफरेंट डोमेन है, लेकिन इसमें आपको जो है जो टेक्निकल स्किल्स रिक्वायर्ड रहती है आईटी वालों को, ऐसी इतनी टेक्निकल स्किल्स नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी आप आईटी इंडस्ट्री से ही कनेक्टेड हो और यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है। तो एक अगर हम बात करें तो नंबर वन पे आईटी jobs में ऑब्वियसली बेंगलोर आता है। Highest number of IT jobs and employment जो है वो यहाँ पे बेंगलोर में क्रिएट होता है 17.6%। नेक्स्ट सेकंड नंबर पे आता है दिल्ली, जिसमें 11.5% का रेशो है, एंड उसके बाद आता है बॉम्बे 10.4, एंड देन आता है नोएडा जो अगेन यहाँ पे 6% पे आता है। तो ये जो है टॉप ऐसे शहर है जहां पे एम्प्लॉयमेंट जो है बढ़ रहा है, highest number of jobs in IT sector, ऐसा आप बोल सकते हो। ना ये मैं क्यों डिस्कस कर रहा हूं कि नंबर वन पे कौन आ रहा है, नंबर टू पे कौन आ रहा है, बिकॉज जो ग्रेट लर्निंग के ऑफलाइन प्रोग्राम्स है ना वो यहाँ पे टॉप सेंटर्स पे ही है। मतलब कि आपको यहाँ पे जो है बेंगलुरु, दिल्ली ऐसे लोकेशन पे ही जाना होगा और वहां पे आपको अपॉर्चुनिटीज भी बहुत मिलेगी। ना अभी भी आपको अगर ऐसा लग रहा है तो कुछ चीजें बताना चाहूंगा कि ऑफलाइन क्लासरूम क्यों अलग करती है बाकी ऑनलाइन क्लासरूम से, क्योंकि अभी देखो पैंडेमिक कम हो गया है, मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा अभी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, ऑफलाइन सेंटर्स वगैरह ओपन हो रहे हैं, तो अब आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे बेनिफिट्स है, ऑब्वियसली ऑनलाइन में कन्वीनियंस होती है, लेकिन ऑफलाइन में कुछ चीज़ें चेंज हो जाती है जो ऑनलाइन में शायद ही अचीव हो। सबसे पहले नंबर वन पे आता है कि भाई कोलैबोरेटिव लर्निंग।
आप यहाँ पे खुद तो सीख रहे हो, लेकिन आपके जो आसपास है उन्हें भी आप सिखा सकते हो, वो भी आपको सिखा सकते हैं। एक तरीके का कोलैबोरेटिव लर्निंग एटमॉस्फेयर आपका यहाँ पे बन जाता है, जो ऑनलाइन में पॉसिबल नहीं है। सेकंड नंबर पे आता है क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स। देखो, अगर कोई चीज की आर्ग्यूमेंट चल रही है क्लास के अंदर तो आपका दिमाग सोचेगा कि मैं इसको कैसे आंसर करूं, तो एक वो जो चीज है ना वो लाइव सामने पर्सन बैठा हो तभी पॉसिबल हो सकता है, एंड ये चीज भी आपको ऑफलाइन में ही मिलेगी। थर्ड नंबर पे आता है सोशल स्किल्स। ऑब्वियसली आपके नेटवर्क बहुत अच्छे बनेंगे अगर आप ऑफलाइन हो, बिकॉज क्लासरूम खत्म होने के बाद हम अक्सर बैठते हैं, बातें करते हैं, कहीं बाहर रेस्टोरेंट में चले जाते हैं, तो वो एक आपका नेटवर्क बनता जाता है, आपको आपके जैसे लोग मिलेंगे। नेक्स्ट आता है ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स। इससे टीम वर्क और ऐसी बहुत सारी चीजें आप सीखोगे। लेट सपोज आपको एक प्रोजेक्ट एलोकेट किया जाता है और आप अगर ऑनलाइन पढ़ रहे हो तो वहां पे आप खुद कर लोगे, सबमिट कर लोगे, लेकिन ऑफलाइन में क्या होता है, वो प्रोजेक्ट आप किसी के साथ करोगे, एक टीम बनाओगे कि चलो भाई साथ में करते हैं, एक दूसरे के एरर सॉल्व करोगे, एक तरीके का कोलैबोरेटिव लर्निंग आ जाता है और आप यहाँ पे टीम में काम करना सीख जाओगे। टाइम को कैसे मैनेज करना है, वर्क को प्रायोरिटाइज कैसे करना है, ये सारी चीजें आ जाएगी। नेक्स्ट एंड सबसे इंपॉर्टेंट वो होता है मेंटोर्स के लिए। उनको पता लगता है कि भाई बच्चों को समझ में आ रहा है, स्टूडेंट्स जो पढ़ रहे हैं उनको क्लैरिटी मिल रही है या नहीं। अकॉर्डिंगली वो अपने जो सिखाने के पैटर्न है वो चेंज कर सकता है। आपके फेशियल एक्सप्रेशंस टीचर्स को बता देते हैं कि भाई उनको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो ये चीज़ तभी पॉसिबल है। तो भाई बहुत सारे बेनिफिट्स है आपको यहाँ पे ऑफलाइन में मिल जाएंगे एंड अभी आप ज्वाइन कर सकते हो। चीज़ें जो है, जो माहौल जो है वो काफ़ी हद तक सही हो चुका है, तो भाई अभी जो है जॉब भी फटाफट से लगनी चाहिए अच्छे पैकेज के साथ। सो यहाँ पे ग्रेट लर्निंग का जो क्लासरूम प्रोग्राम है ऑफर क्या कर रहा है आपको, यहाँ पे जो है लिमिटेड स्टूडेंट्स मिल जाएंगे एक बैच के अंदर 50 स्टूडेंट्स, एंड आपका सबसे important real time doubt solving होगा, क्योंकि इंस्ट्रक्टर सामने ही है, आप यहाँ पे डायरेक्टली पूछ सकते हो एंड आप ग्रुप्स में भी सीख सकते हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो एक्सपर्ट्स आपको सिखाएंगे वो नॉर्मल टीचर्स नहीं होंगे, वो यहाँ पे इंडस्ट्री के ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस ले चुके हुए पर्सन होंगे जो आपको आके सिखाएंगे। एंड यहाँ पे आपको गारंटीड प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। मैंने आपको बताया ना मिनिमम 3.5 लाख है, लेकिन अगर आप फोकस बहुत अच्छे से करते हो तो भाई 5 लाख 10 लाख आराम से आपको मिल सकता है। ये कंप्लीटली आपके ऊपर बाद में डिपेंड करता है एंड आपको यहाँ पे ग्रेट लर्निंग के जॉब फेयर्स जो कंडक्ट करेंगे उनकी एक्सेस मिल जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि ऑफलाइन क्लास है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी इसमें क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए ग्रेट लर्निंग Career Academy के प्रोग्राम में। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको प्लेटफॉर्म पे ले जाता हूँ ताकि आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो एवरेज सैलरी जो आईटी इंडस्ट्री की है ना, वो यहाँ पे एक्सपीरियंस के साथ 5 से 10 साल में 62.3% हायर होती है सेल्स एंड डेवलपमेंट के कंपैरिजन में। मतलब आप अगर आईटी में जाते हो या सेल्स एंड डेवलपमेंट में जाते हो तो आईटी में आपको काफ़ी ज़्यादा एक डिफरेंस देखने को मिलेगा। एंड अगर हम बात करें तो ये जो आईटी का सेक्टर है ये यहाँ पे ऑलमोस्ट एवरी ईयर 163% बढ़ता जा रहा है, मतलब अपनी हायरिंग्स बढ़ाता जा रहा है। और यहाँ पे अगर हम ग्रेट लर्निंग के यहाँ पे पूरे होम पेज पे जाते हैं तो आपको यहाँ पे जो है काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें मिल जाएगी, जिसमें मैंने आपको बताया कि भाई 12,000 से ज़्यादा कंपनी यहाँ पे हायर कर रही है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ये जो है टॉप कंपनीज, आप यहाँ पे नाम देख सकते हो भाई, Google, Amazon, Microsoft, Flipkart, HP, Adobe, ये सारे टॉप कंपनीज है। एंड इवन यहाँ पे आपको करियर ट्रांजिशंस मिल जाएंगे जिन्होंने ऑलरेडी ये प्रोग्राम किया हुआ है और उन्होंने अपना करियर जो है काफ़ी हद तक चेंज कर दिया है। तो यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स भी है जो आप चेकआउट कर सकते हो। मैंने आपको बताया ना साढ़े तीन लाख का पैकेज जो है वो मिनिमम है, लेकिन अगर आप अगर प्रॉपर अच्छे से ध्यान देते हो तो भाई आपको पैकेज बहुत अच्छा मिलेगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी एग्जाम्पल्स जो मैं देख पा रहा हूँ वहाँ पे पैकेज एट लाख, सेवन लाख, सिक्स लाख यही दिख रहा है। तो भाई कम पैकेज तो आपको नहीं मिलेगा मेरे हिसाब से अगर आप अच्छे से ध्यान देते हो, क्योंकि ये चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करती है। मिनिमम 3.5 है लेकिन मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। नाउ ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई, सब कुछ शेयर किया, लेकिन अभी भी अगर आपको कोई डाउट जैसा है तो मैंने आप लोगों के लिए एक फ्री वेबिनार अरेंज करवाया हुआ है और जो स्पीकर है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी है। यहाँ पे मिस्टर शुभम जैन आने वाले हैं जो एसोसिएट डायरेक्टर है software engineering Walmart global tech में, जिनका यहाँ पे 15 साल का इंडस्ट्री एक्सपीरियंस है और काफ़ी ज़्यादा पैशनेट टेक्नोलॉजिस्ट है। तो ये वेबिनार कंडक्ट करने वाले हैं मिस्टर शुभम जैन। तो भाई आपको यहाँ पे इस वेबिनार में काफ़ी ज़्यादा इंसाइट्स मिलेगी आईटी सेक्टर की। अब आपको लग रहा होगा कि मैं क्यों इतना फोकस करता हूँ आईटी इंडस्ट्री पे। मैं इसलिए फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरा इसमें कोई यहाँ पे आईटी इंडस्ट्री में आप जाओगे इससे मेरा बेनिफिट नहीं है, लेकिन आईटी इंडस्ट्री अभी बहुत ज़्यादा बूम कर रही है एंड अगर आप इसमें थोड़ा सा हाथ धो लोगे तो भाई आपका जो करियर है वो सेट हो जाएगा। सो, ये जो है काफ़ी बढ़िया मौका है। अब यहाँ पे आपको ये वेबिनार इसलिए अटेंड करना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी एक पर्सन एक पाथ पे चल चुका है, अगर वो अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करेगा ना तो आपको थोड़ी क्लैरिटी होगी एंड अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो, वो पाथ पे चलना चाहते हो ना, तो आपको जो है यहाँ पे एक तरीके का मोटिवेशन मिलेगा। तो बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक प्रोवाइड कर दिया है, चेक करना मत भूलना। तो आज की इस वीडियो का अगर हम समरी निकालें तो नंबर वन पे आता है कि आईटी सेक्टर में कैसे जाना है प्रॉपर स्किल्स के साथ, और इसकी डिटेल आपको यहाँ पे और ज़्यादा वेबिनार में पता चलेगी। सेकंड नंबर पे ग्रेट लर्निंग Career Academy के बारे में मैंने आपको बताया, जिनके अपस्किलिंग कोर्सेस है जो ऑफलाइन कंडक्ट हो रहे हैं टॉप सेंटर्स में, और सबसे अच्छी बात आपको यहाँ पे टेन गारंटेड इंटरव्यू अपॉर्चुनिटीज मिल जाएगी जिसमें आप अपनी अपॉर्चुनिटी अच्छे से फाइंड कर सकते हो एंड आराम से दस में से आपका एक तो बहुत बढ़िया ऑफर आपको मिल ही जाएगा। एंड इसके बाद आता है कि भाई आईटी हब्स जो है इंडिया के टॉप सेंटर्स, वहाँ पे क्यों जाना चाहिए, क्यों अपॉर्चुनिटीज आपको वहाँ पे बेहतर मिल सकती है, एंड जो दो लोकेशंस मैंने बताया उस पर आप यहाँ पे फोकस कर सकते हो एंड ऑफलाइन सेंटर्स भी आपको कहीं वहाँ पे मिल जाएंगे। सो ये सारी चीज़ें हमने देखी, उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आई होगी। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक्स प्रोवाइड कर दी है, चेक करना मत भूलना। वेबिनार का भी लिंक है, ग्रेट लर्निंग Career Academy का भी लिंक है जो आप चेकआउट कर सकते हो। अगर समझ में आता है तो यार एनरोल कर लो और वेबिनार में तो ज़रूर से जाना, बिल्कुल फ्री है तो उसका बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा उठा सकते हो। सो, इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।